आज हम लोग National Education Policy twenty twenty का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और जानेंगे कि इस पॉलिसी में ऐसा क्या खास है जो कि रिवोल्यूशनरी चेंजेस की बात करता है। तो चलिए आज इसके माइन्यूट्स को समझते हैं, इसके स्पेसिफिकेशंस को समझते हैं, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या हैं और इसको कैसे सरकार इम्प्लीमेंट करने जा रही है और इसका हमारे जीवन में क्या असर होगा, इन सब के बारे में जानते हैं। मैं हूं एहतशाम, स्वागत है आपका edu reds में। चलिए शुरू करते हैं। National education policy actually में ट्वेंटी नाइनटीन में ही आ चुकी थी, लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी में इसका रिवाइज ड्राफ्ट तैयार किया गया था और इसे हाल ही में रिलीज़ किया गया है। यह थर्ड एजुकेशन पॉलिसी है। इससे पहले दो पॉलिसी और आ चुकी थी। दो नेशनल पॉलिसी जो आई थी उसमें पहली national education policy nineteen sixty eight में आई थी और दूसरी एजुकेशन पॉलिसी नाइनटीन एटी सिक्स में आई थी। हालांकि इसको अमेंड किया गया था नाइनटीन नाइंटी टू में, बट इसे नाइनटीन सिक्सटी एट की एजुकेशन पॉलिसी कहेंगे हम लोग। और जो तीसरी एजुकेशन पॉलिसी आई थी वो ट्वेंटी नाइनटीन में आई थी, इसे ही ट्वेंटी ट्वेंटी में रिवाइज्ड ड्राफ्ट रिलीज़ किया गया था इसका ही। ये जो नेशनल नई एजुकेशन पॉलिसी है, ये है हमारे जो अभी तक का स्कूलिंग सिस्टम है, टेन प्लस टू का स्कूलिंग सिस्टम, इसको रिप्लेस करने की बात कर रहा है। That means अभी तक हम लोग ten plus two school system के तहत पढ़ते हैं। हम लोग क्लास वन पढ़ते हैं, क्लास टू पढ़ते हैं, class four five and then ten का बोर्ड देते हैं, उसके बाद फिर इलेवन ट्वेल्थ करते हैं। बट ये सिस्टम चेंज होने वाला है और इस अब ये सिस्टम हो जाएगा five plus three plus three plus four. अभी के लिए बस अब इतना याद रखिए कि ये system five plus three plus three plus four हो जाएगा। आगे इसके बारे में हम लोग और जानेंगे कि ये five plus three plus three plus four system actually में है क्या। अब बात कर लेते हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बैकग्राउंड की। एक्चुअली में national education policy doctor K Kasturirangan committee के रिकमेंडेशंस पे बनाई गई थी और ये कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी दो हज़ार सत्रह में। दो हज़ार सत्रह में एक कमेटी बनाई गई थी डॉक्टर के कस्तूरीरंगन के अध्यक्षता में और इसका रिपोर्ट सबमिट किया गया था दो हज़ार उन्नीस में। इसी रिपोर्ट्स के आधार पे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी नाइनटीन बनाई गई थी और फिर कुछ सुधार के साथ national education policy twenty twenty revise किया गया था हाल ही में। लेकिन अगर हम बात करें इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस की, तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में बात की जा रही है six percent of G D P खर्च करने का। जी डी पी के कंट्री के जी डी पी का सिक्स परसेंट एजुकेशन सेक्टर में खर्च किया जाएगा। हालांकि ये नया नहीं है। इससे पहले जब पहली एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई थी नाइनटीन सिक्सटी एट में, तो उस समय एक कमीशन गठित किया गया था जिसका नाम था कोठारी कमीशन। कोठारी कमीशन में भी यह बात कही गई थी कि एजुकेशन सेक्टर पे सिक्स परसेंट जी डी पी का खर्च किया जाना चाहिए, बट ये ना ही फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी में इम्प्लीमेंट हुआ और ना ही दूसरे एजुकेशन पॉलिसी में इम्प्लीमेंट हुआ।
हालांकि जो अभी एजुकेशन पॉलिसी है जो इसमें सिक्स परसेंट बात की जा रही है कि एजुकेशन का पे खर्च किया जाएगा जी डी पी का, ये भी ऐसा नहीं है कि आज से ही खर्च किया जाना शुरू कर दिया जाएगा, ये ग्रेजुअली बढ़ेगा। अभी करीब करीब तीन साढ़े तीन परसेंट खर्च किया जाता है national country national G D P का एजुकेशन सेक्टर पे, और ये धीरे धीरे बढ़कर सिक्स परसेंट पे आएगा और इसमें शायद थोड़ा वक्त भी लगे। इस पूरी एजुकेशन पॉलिसी के छः कंपोनेंट्स हैं। That means इस पूरी पॉलिसी को छः भागों में बांटा गया है और इसके छः मुख्य कह सकते हैं पार्ट्स हैं। जो सबसे पहला पार्ट है वो है school education, and then second is the language. Language कैसा होगा, कितने उसमें लैंग्वेज की बात की जा रही है, सब है। थर्ड है higher education, fourth is technology, पांचवा है फिनांस एंड छठा है इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। इन सबको हम डिटेल्स में एक एक करके आगे देखेंगे ताकि इसका हम कंप्लीट एनालिसिस कर सकें। सबसे पहला कंपोनेंट स्कूल एजुकेशन है। स्कूल एजुकेशन में पहले हम लोग ten plus two system follow करते थे। अब जो सिस्टम हम लोग फॉलो करने वाले हैं वह five plus three plus three plus four system होगा। इसमें जो पहला पाँच साल है वो फाउंडेशन स्टेज का होगा, जिसमें कि बच्चे को फाउंडेशन के लिए तैयार किया जाएगा, उसका एक बेस तैयार किया जाएगा। सेकंड जो थ्री इयर्स होगा वो प्राइमरी स्टेज का होगा, जिसमें कि थ्री क्लास, फोर क्लास और फाइव क्लास का स्टडी किया जाएगा ताकि बच्चे प्राइमरी लेवल में तैयार हो जाएं। और जो उसके बाद जो तीन साल का स्टेज होगा वो होगा अपर प्राइमरी लेवल का, मिडिल क्लास लेवल का, जिसमें कि सिक्स, सेवन और एट का जो क्लास है उसकी तैयारी की कराई जाएगी। एंड then last का जो फोर इयर्स है वो सेकेंडरी लेवल का होता है, जिसमें कि nine, tenth, eleven and twelfth की जो स्टडीज़ है वो कराई जाएगी। तो इस तरह से ये पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह साल का कोर्स बन जाता है। पहले ये कोर्स बारह साल का था। तो इसके कुछ प्रो कॉन्स भी हैं, हम लोग इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे, बट हम अब इसको थोड़ा डिटेल्स में समझते हैं कि ये जो five plus three plus three plus four है, इन पाँच साल में क्या क्या होगा, पहले इसको समझते हैं। तो जो फाउंडेशन स्टेज है जो कि पाँच साल का होगा, इसमें तीन साल प्री प्राइमरी के लिए दिया जाएगा और दो साल grade one and grade two के लिए दिया जाएगा। ये और इसमें जो तीन साल का जो कोर्स है जो प्री प्राइमरी के लिए है, वो तीन साल एक्चुअली में बच्चे को तैयार किया जा रहा है प्री प्राइमरी सेशन के लिए, प्री प्राइमरी स्टेज के लिए। That means जो अर्लियर आप देखते होंगे प्राइवेट स्कूल्स में या फिर दूसरे स्कूल्स में जहाँ की नर्सरी, एल के जी और यू के जी की पढ़ाई होती है, वही चीज़ अब गवर्नमेंट स्कूल्स में भी लागू किया जाएगा। और जिसमें कि हालांकि ये सिस्टम अभी भी एग्जिस्ट करती है, आप आंगनवाड़ी में जाएं तो वहाँ पे बच्चे को तैयार किया जाता है क्लास वन तक के लिए, उसको बेसिक बेसिक चीज़ पढ़ाई जाती है। बट अब उसका एक प्रॉपर स्कूलिंग फॉर्मेट होगा। आंगनवाड़ी टीचर्स को ट्रेन किया जाएगा और वो बच्चे को वहीं पे आंगनवाड़ी सेंटर्स में ही पढ़ाएंगे ताकि वो वहाँ पर नर्सरी, एल के जी, यू के जी की तरफ कम्प्लीटली पढ़ाई होगी और ताकि वो फिर वो सरकारी स्कूल में जब जाएं तो वहाँ पे क्लास वन में उनका दाखिला हो सके और फिर वहाँ पे उनको क्लास वन और क्लास टू का कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा। तो इस तरह से ये तीन साल और दो साल पाँच साल का कोर्स हो जाएगा। Then इसके बाद जो स्टेज आती है वो है प्रिपरेटरी स्टेज, जिसमें कि three, four and five class कराए जाएंगे। ये एक तरह का प्राइमरी लेवल ही है। आपको मालूम होना चाहिए कि प्राइमरी लेवल जो होता है वो क्लास वन से लेकर क्लास फाइव तक होता है। तो क्लास वन एंड टू हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है इसके पहले वाले स्टेज यानी कि फाउंडेशन स्टेज में। अब जो बचा वो थ्री, फोर एंड फाइव बचा। तो थ्री, फोर एंड फाइव को एक जगह करके इसका नाम रख दिया गया है प्रीपरेटरी स्टेज। तो ये ये ऑलरेडी गवर्नमेंट स्कूल से प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ाए जाते हैं। थ्री, फोर एंड फाइव को इस स्टेज में रखा गया है। एंड then next stage है मिडिल स्टेज। इस स्टेज में class six, seven and eight की पढ़ाई कराई जाएगी। तो एक्चुअली में जो अभी हमारे यहाँ स्कूल चलता है मिडिल स्कूल, तो वो जो स्कूल होता है वो क्लास सिक्स से एट तक ही होता है और वही स्कूल की बात की जा रही है इस स्टेज में। हमारे स्टेट जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ बिहार से, वहाँ पर भी अभी आप भी आप देखते होंगे कि मिडिल स्कूल चलता है। तो मिडिल स्कूल या अपर प्राइमरी स्कूल जो होता है वो क्लास सिक्स से लेकर एट तक ही होता है। वो अभी भी रहेगा बट अब वो मिडिल स्टेज कहलाएगा। एंड now last जो होगा वो होगा secondary stage. Secondary stage class nine से लेकर ट्वेल्थ तक चलेगी, nine, ten, eleventh and twelfth. हालांकि सेकेंडरी स्टेज पहले भी कहलाती थी बट पहले ये दो भागों में बटी हुई थी। नाइन टेंथ को हम कहते थे secondary stage and eleven twelfth को कहते थे हम लोग हायर सेकेंडरी। तो अब ये दोनों को कंबाइन कर दिया गया है और इस तरह से पाँच साल फाउंडेशन स्टेज है आपका, उसके बाद तीन साल जो है वो है preparatory stage and then three years middle school stage and then four years आपका सेकेंडरी स्टेज। तो अब ये सिस्टम हो गया five plus three plus three plus four system. Second, इस नए स्कूलिंग सिस्टम को हम इस ग्राफ की हेल्प से और अच्छे से समझ सकते हैं। जो नया स्कूलिंग सिस्टम है वो five plus three plus three four का स्कूलिंग सिस्टम है और जो प्रीवियस स्कूलिंग सिस्टम था वो टेन प्लस टू का स्कूलिंग सिस्टम था। That means class one से लेकर टेन तक होती थी और फिर इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ाई होती थी। तो ये जो टेन प्लस टू सिस्टम था वो क्लास वन से शुरू होता था, जो कि एज सिक्स ईयर्स से, यानी छः साल के बच्चे जो है वो क्लास वन में एडमिशन लेते थे और फिर वो सोलह साल होते होते वो क्लास टेन तक कंप्लीट कर लेते थे। जबकि जो इलेवन और ट्वेल्थ कंप्लीट करना होता था वो सिक्सटीन से लेकर एटीन ईयर्स तक कंप्लीट करते थे। तो इस हिसाब से जो स्कूल की शुरुआत होती थी वो छः साल में शुरू होती थी और एटीन साल में ख़त्म हो जा रही थी। करीब करीब बारह साल का स्कूलिंग था। बट अब ये पैट अब ये पैटर्न चेंज होकर तीन साल की उम्र से ही पढ़ाई शुरू हो जाएगी। That means जो बच्चे तीन साल की उम्र से ही आंगनवाड़ी जा रहे थे वो आंगनबाड़ी वाड़ी में ही पढ़ाए जाएंगे। आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा उनको टीचर ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि बच्चों को कैसे पढ़ाया जाए वो सीख लें, और उसके बाद वही लोग बच्चों को पढ़ाएंगे तीन साल की उम्र से ही, और छः साल की उम्र होते होते उनका प्री प्राइमरी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे प्राइवेट स्कूल में आज हम लोग पढ़ते हैं नर्सरी, एल के जी और यू के जी, वैसे ही गवर्नमेंट स्कूल में भी यानी कि आंगनबाड़ी सेंटर में भी जो है अब वो प्री प्राइमरी क्लासेस यानी नर्सरी, एल के जी और यू के जी के तौर पे पढ़ाया जाएगा। और उसके बाद फिर उन लोगों का दाखिला क्लास वन के स्कूल यानी कि प्राइमरी स्कूल में कहीं भी क्लास वन से हो जाएगा। और फिर वो जब वो छः साल की उम्र के हो जाएंगे यानी कि क्लास वन में पहुंच जाएंगे तो वहाँ वो क्लास वन एंड टू पढ़ेंगे। एंड then उसके बाद वो जो सेकंड स्टेज होगा हमारा प्रिपरेटरी स्टेज, उसमें वो जो है class three, four and five पढ़ेंगे, जो कि छः साल के बाद यानी कि आठ साल से वो शुरू होगा। आठ साल, नौ साल, दस साल, ग्यारह साल तक वो वहाँ पढ़ाई करेंगे। और उसके बाद फिर वो मिडिल स्टेज में आ जाएंगे जहाँ पे वो क्लास सिक्स से लेकर एट तक की पढ़ाई करेंगे मिडिल स्कूल में, जो कि उनका एज ग्रुप इलेवन से लेकर फोर्टीन ईयर्स तक होगा। एंड then फिर वो सेकेंडरी स्कूल में आ जाएंगे जहाँ वो nine, tenth, eleventh and twelfth की पढ़ाई करेंगे। और इसमें जो उनका एज ग्रुप होगा फोर्टीन से लेकर एटीन ईयर्स तक रहेगा। तो बच्चे एटीन ईयर्स तक ही पढ़ रहे हैं, लेकिन उनकी शुरुआत अर्ली स्टेज में ही हो गई है, यानी वो बच्चे तीन साल से ही अब पढ़ना शुरू कर देंगे। तो इस हिसाब से यहाँ पर वो बारह साल पढ़ रहे हैं, बट यहाँ पर वो अब पंद्रह साल पढ़ेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा मेजर चेंज आया है इस नए एजुकेशन पॉलिसी में। हालांकि इस नए स्कूलिंग सिस्टम का एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म भी है। सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म यह है कि पहले जो बच्चे पढ़ते थे वो छः साल से लेकर चौदह साल तक पढ़ते थे, क्लास टेन तक या फिर क्लास ट्वेल्व तक। लेकिन अब जब बच्चे पढ़ेंगे वो तीन साल से लेकर अठारह साल तक पढ़ेंगे। That means बच्चों की पढ़ाई अब ज़्यादा हो जाएगी। तो ऐसे ही डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन या फिर जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जो गाइडलाइंस है कि बच्चों पे कम दबाव बनाया जाए, बच्चों को एजुकेशन फ्रेंडली दिए इन्वायरमेंट दिया जाए और बच्चों पे कम प्रेशर बनाया जाए पढ़ाई के लिए। अब वो प्रेशर बढ़ सकता है because अब बच्चे अर्ली एज से ही पढ़ाई पे पढ़ाई के लिए उनको प्रेशराइज किया जाएगा पेरेंट्स के द्वारा। उनको क्लास प्री प्राइमरी से ही that means तीन थ्री तीन साल की उम्र से ही उन पर पढ़ाई का प्रेशर आ जाएगा और एटीन ईयर्स तक ये प्रेशर रहेगा। तो जो अब स्कूलिंग ड्यूरेशन है वो बढ़ गया है। तो ये एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है इस नए एजुकेशन स्कूलिंग सिस्टम का। इसके साथ ही साथ जो दूसरा सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है इस नए स्कूलिंग सिस्टम का, उसमें यह है कि आंगनबाड़ी जो है, जो कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका होती हैं, वो पढ़ाने के काबिल नहीं होते, वो पढ़ा नहीं पाते, वो पढ़ाने के सक्षम नहीं है। तो इस केस में हालांकि जो सरकार है, मैंने ये यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट दिया है आपको और इसे बताया है कि सरकार ने आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका को जो जो कि उस लायक नहीं होते, जो कि पढ़ा नहीं पाते, उसके लिए ट्रेनिंग की व्यवस्था करी है सरकार ने early childhood and care education में। That means कि सरकार ट्रेनिंग दिलवाएगी सारे आंगनवाड़ी आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका को, और साथ ही साथ उनको इतना इक्विप्ड बना देगी, इतना एबल बना देगी कि वो क्लास प्री प्राइमरी के बच्चों को, यानी कि क्लास यानी कि थ्री इयर्स से लेकर सिक्स इयर्स तक के एज के बच्चों को आंगनवाड़ी सेंटर्स में पढ़ाने के लायक बन सकें। तो ये सरकार का प्रोविज़न है, बट इसमें से मोस्टली आंगनवाड़ी जो टीचर्स होते हैं वो या तो अंडर क्वालिफाइड होते हैं, क्लास टेन तक पढ़े हुए होते हैं, क्लास एट तक पढ़े हुए होते हैं, तो उनके लिए इन बच्चों को हैंडल करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो सकता है विदाउट ट्रेनिंग। और ट्रेनिंग के बाद भी ज़रूरी नहीं है कि वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएँ, जैसे कि एक अच्छा टीचर जो प्रोफेशनल टीचर होता है वो कर पाता है। यहाँ पर जो मैंने एक एक्सट्रैक्ट दिया है, ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी का draft revised national education policy है, उसी का मैंने ये एक पी वन पॉइंट सेवन जो पॉइंट है वो एग्जैक्टली कॉपी करके यहाँ पर दिखाया है आप लोग को, जिसमें सरकार ये कह रही है कि वो आंगनवाड़ी के टीचर्स को, आंगनवाड़ी जो सेविका और सहायिका है उनको वो ट्रेनिंग देगी। तो ये आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि बोर्ड एग्ज़ाम्स होगा या नहीं होगा। आप में से जो बहुत सारे बच्चे सिर्फ इसलिए भी ये वीडियो देख रहे होंगे कि बोर्ड एग्ज़ाम्स का क्या होगा। तो बोर्ड एग्ज़ाम्स की अगर हम बात करें तो बोर्ड एग्ज़ाम्स होंगे, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के बोर्ड एग्ज़ाम्स रहेंगे, बट वो अब उतने इम्पोर्टेंट नहीं रहेंगे। अब उनका महत्व उतना नहीं रहेगा जितना पहले था। बच्चों को दो चांस दिया जाएगा इम्प्रूव करने के लिए। इम्प्रूवमेंट अगर आप देना चाहते हैं, मान लिया आपका मार्क्स कम आया, स्कोर कम आया टेंथ में या ट्वेल्थ बोर्ड में, तो आपको दो मौका मिलेगा, दो बार वो जो है आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और अपने स्कोर को इम्प्रूव कर सकते हैं। इसका मतलब एक ये भी निकलता है कि साल में दो बार एग्ज़ाम होंगे बोर्ड एग्ज़ाम्स। अगर आपने स्कोर कम किया तो आप दूसरी बार में अपने स्कोर को इम्प्रूव करने के लिए इम्प्रूवमेंट दे सकते हैं। पहले की तरह अब जो है सब्जेक्ट्स का जो लेवल होगा वो आप चूज़ कर सकते हैं, हार्डर लेवल या ईजियर लेवल। फॉर एग्जांपल, जब अगर आपको मैथ्स पढ़ना है तो मैथ्स ईजी लेवल का भी मैथ्स आप पढ़ सकते हैं, या फिर अगर आपको पढ़ना है हार्ड लेवल का मैथ तो आप एडवांस मैथ चुन सकते हैं। इसी हिसाब से हर सब्जेक्ट में या मोस्टली सब्जेक्ट्स में अब जो है ईजियर लेवल भी होगा और हार्डर लेवल भी होगा। इस हिसाब से आप अपने चॉइस के हिसाब से सब्जेक्ट को हार्ड या ईजी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अब जो है पहले की तरह बहुत ज़्यादा सेग्रीगेशन नहीं होगा को करिकुलर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, या फिर आर्ट्स साइंस कॉमर्स में, या फिर वोकेशनल और एकेडमिक सब्जेक्ट्स में। जैसे पहले एक बहुत बड़ा गैप होता था, आर्ट्स अलग है, साइंस अलग है, कॉमर्स अलग है।
इन तीनों में इतनी बड़ी गैप है कि तीनों के स्टूडेंट्स आपस में बात भी नहीं करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, because अब तीनों में जो है कोई भी स्टूडेंट कोई भी सब्जेक्ट ले सकता है, इंटर सब्जेक्ट ले सकता है। अगर मैं एक साइंस का स्टूडेंट हूँ तो मैं आर्ट्स के सब्जेक्ट को भी पढ़ सकता हूँ। अगर मैं एक वोकेशनल सब्जेक्ट हूँ का स्टूडेंट हूँ तो मैं एकेडमिक सब्जेक्ट भी पढ़ सकता हूँ। इवन ये भी होगा कि जो जो करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनको को करिकुलर एक्टिविटीज़ के साथ में रखा जाएगा। That means अगर आप साइंस पढ़ रहे हैं और आपने और कोई स्टूडेंट पढ़ रहा है स्पोर्ट्स, उसने एक स्पोर्ट्स लिया है या फिर कोई वोकेशनल सब्जेक्ट लिया है उसने अपने ट्वेल्थ में, तो उस तो उसको आपके बराबर में माना जाएगा, आप में और उसमें उसके लेवल में कोई फ़र्क नहीं होगा। जो difference co curricular activities, extra curricular activities या फिर करिकुलर एक्टिविटीज़ में था, उसको कम करने की कोशिश करने के लिए सारे सब्जेक्ट्स को अब सेम लेवल पर रखा जाएगा। या तो स्पोर्ट्स सब्जेक्ट्स हो या फिर साइंस सब्जेक्ट्स हो या फिर आर्ट्स सब्जेक्ट्स हो, अब सारे सेम लेवल के होंगे। तो कोई स्टूडेंट अगर स्पोर्ट्स उसने लिया है इलेवन ट्वेल्थ में, या फिर उसने अगर साइंस सब्जेक्ट लिया है या किसी ने आर्ट्स सब्जेक्ट लिया है, तो कोई किसी से कम नहीं है। अब सारे की इम्पोर्टेंस बराबर होगी। साथ ही साथ इसमें पीयर असेसमेंट को भी इंक्लूड किया गया है। पीयर असेसमेंट का मतलब यह है कि अब एक स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट का भी असेसमेंट कर पाएगा, एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड का भी असेसमेंट असेसमेंट कर पाएगा एजुकेशन के मामले में। तो अब इस चीज़ को भी नए एजुकेशन पॉलिसी का पार्ट बना दिया गया है। अब नए एजुकेशन पॉलिसी में बच्चे आपस में एक दूसरे का असेसमेंट भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ अब पहले की तरह जो है ट्रेडिशनल टीचिंग नहीं होगी, अब जो है analysis, critical thinking, conceptual clarity और अप्लाइड एजुकेशन पे ध्यान जाएगा दिया जाएगा और इसको प्रेफर किया जाएगा रादर देन क्रैम्ड लर्निंग। यानी कि अभी तक जो रटंतु विद्या पे ध्यान दिया जा रहा था वैसी विद्या नहीं होगी, वैसी एजुकेशन सिस्टम नहीं होगी। अब जो है बच्चे क्रिटिकल सोचें, बच्चे की कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो और बच्चे को एजुकेशन को अप्लाई कैसे करना है उस पर बच्चे का एजुकेशन बेस्ड होगा। लेकिन अब एक सवाल ये उठता है कि इन सब को इम्प्लीमेंट कब किया जाएगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। ये क्लियर नहीं है कि इन सारे इम्प्रूवमेंट्स को, इन सारे रिफॉर्म्स को कब इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इस वजह से एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है इस पूरे नए स्कूलिंग सिस्टम का। इस नए स्कूलिंग सिस्टम में एक नेशनल असेसमेंट सेंटर बनाया जाएगा जो कि असेसमेंट से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेगी। That means assessments में जो भी प्रॉब्लम्स आती है या फिर असेसमेंट्स में जो भी सुधार करना है उसको यहाँ टैकल किया जाएगा। और इस पे सरकार ने काम करना भी शुरू कर दिया है। सिलेबस में बहुत सारे बदलाव आएंगे। सिलेबस में बदलाव के लिए ऑलरेडी जो है national curriculum framework for school education twenty twenty one ने ऑलरेडी काम करना शुरू कर दिया है और ये ऑलरेडी जो है स्टार्ट कर दिया है इसने एन सी ई आर टी के अंडर जो सिलेबस को ओवरहॉल करना, that mean syllabus को कम्प्लीटली चेंज करना, सिलेबस को कम्प्लीटली नए तरीके से अब सरकार लाएगी।
हालांकि कुछ गोल्स भी हैं इस एजुकेशन पॉलिसी के। इस एजुकेशन पॉलिसी के जो गोल्स हैं वो इस प्रकार से हैं। एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार जो हमारा ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है वो ट्वेंटी थर्टी फाइव के लिए सेकेंडरी स्कूल में हंड्रेड परसेंट करने का है। हालांकि अभी जो है मात्र fifty six point five percent है इलेवन ट्वेल्थ के लिए, बट इसको हंड्रेड परसेंट करने का गोल रखा गया है ट्वेंटी थर्टी फाइव तक। और साथ ही साथ जो हायर एजुकेशन का गोल है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो का, उसको फिफ्टी परसेंट तक करने की बात की जा रही है, जो कि अभी मात्र twenty six point three percent है। अब आपका एक सवाल होगा कि सर ये तो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी का आप बता रहे हैं, सेकेंडरी और हायर एजुकेशन का आप ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो बता रहे हैं, बट प्राइमरी का या फिर अपर प्राइमरी का ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो कितना है? तो एक्चुअली में प्राइमरी का ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो करीब करीब पूरे देश में हंड्रेड परसेंट होता है। हंड्रेड परसेंट बच्चे जो है प्राइमरी स्कूल में एडमिशन लेते हैं, बट वो जैसे ही अपर प्राइमरी में जाते हैं या फिर सेकेंडरी में जाते हैं तो वो ड्रॉप आउट हो जाते हैं। तो उस केस में फिर जैसे ही एजुकेशन ऊपर बढ़ता जाता है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो कम होता जाता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के कुछ और फीचर्स भी हैं। कुछ और फीचर्स जैसे कि जो टीचर स्टूडेंट का रेशियो होगा वो थर्टी is to one होगा। That means एक टीचर पे थर्टी स्टूडेंट्स होंगे, इनसे ज़्यादा नहीं होंगे। अभी सरकारी स्कूलों का हाल ये है कि एक टीचर पे पचास स्टूडेंट होते हैं, साठ स्टूडेंट होते हैं, कहीं कहीं तो हाई स्कूल में एक टीचर पे दो दो सौ स्टूडेंट होते हैं। बट अब ये रेशियो को किसी भी हाल में थर्टी is to one ही रखना है। ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक का सरकार का एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव है। साथ ही साथ बच्चों के रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, काउंटिंग और अर्थमेटिकल और मैथमेटिकल थिंकिंग पे ध्यान देने जाने की बात की जा रही है। That means बच्चों को इन सब चीज़ों के लिए बच्चों को तैयार किया जाएगा और इस पर स्पेशल फोकस होगा, इस पर एक्स्ट्रा फोकस दिया जाएगा। और एक नेशनल रिपोजिटरी जो है, जो कि सारे हाई क्वालिटी रिसोर्सेज का जो कंटेंट होता है उसका रिस्टोर करता है, दीक्षा दीक्षा को जो है और क्रिएट दीक्षा को ऑलरेडी क्रिएट किया जा चुका है, बट दीक्षा को और एडवांस बनाने की बात की जा रही है। एंड then अब हम बात करते हैं सेकंड कंपोनेंट यानी कि लैंग्वेज की। लैंग्वेज एक बहुत बड़ा पार्ट होता है किसी भी एजुकेशन सिस्टम का। बिना लैंग्वेज के कोई भी एजुकेशन जो है वो हम अटेन नहीं कर सकते हैं। तो इस नए एजुकेशन पॉलिसी में जो हमारा मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस की बात की जा रही है, that means जो मीडियम होगा स्कूलों का वो मदर टंग होगा। That means mother tongue यानी कि मातृभाषा में ही बच्चों को पढ़ाई जाएगी। बट और जहाँ तक पॉसिबल होगा एटलीस्ट क्लास फाइव तक बच्चों को मदर टंग में ही पढ़ाए जाने की बात की जा रही है। Home language, mother tongue, local language या फिर रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाए जाने की बात की जा रही है। या फिर प्रेफरेबली हालांकि ये है, यानी सरकार प्रेफर कर रही है कि क्लास एट तक जो है बच्चों को मदर टंग में ही पढ़ाए।
हालांकि सरकार ये भी कहती है, इस नए एजुकेशन पॉलिसी में सरकार ये भी कह रही है कि बच्चों को पॉसिबल हो तो जहाँ तक पॉसिबल हो, that means higher education या फिर इलेवन ट्वेल्थ या फिर जो डिग्री कोर्सेज है वहाँ तक भी बच्चों को जो लोकल लैंग्वेज है उसमें पढ़ाया जाए। हालांकि ये चीज़ जो है दोनों को फॉलो करना है, private schools as well as government schools को। तो गवर्नमेंट स्कूल्स जहाँ की ऑलरेडी मदर टंग में ही पढ़ाया जाता है उनको तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बट प्राइवेट स्कूल को ये मैंडेटरी फॉलो करना होगा, उन्हें भी मदर टंग में ही पढ़ाना है छोटे बच्चों को, at least up to class five. एक बहुत बड़ा बोन ऑफ कंटेंशन इस National Education Policy twenty twenty में है three language formula. Three language formula formula का मतलब ये है कि बच्चों को तीन लैंग्वेज पढ़ना है अपने पूरे स्कूलिंग स्टडीज़ के दौरान। तो इसमें ये जो नई एजुकेशन पॉलिसी है यह ये कहती है कि इन तीन लैंग्वेज में से कम से कम दो लैंग्वेज जो है वो इंडियन होना ज़रूरी है। That means बच्चों को तीन लैंग्वेज पढ़ना है, एक फॉरेन लैंग्वेज पढ़ना है और दो इंडियन लैंग्वेज पढ़ना है। तो सपोज़ अगर मैं क्लास फाइव में पढ़ रहा हूँ और मैंने जो है एक फॉरेन लैंग्वेज ऑलरेडी इंग्लिश चुन लिया है, तो अब मैं कोई और फॉरेन लैंग्वेज नहीं चुन सकता हूँ। That means मैं चाइनीज़, फ्रेंच या कोई भी लैंग्वेज दूसरा नहीं पढ़ सकता हूँ। अब मुझे दो इंडियन लैंग्वेज पढ़ना है, इसमें अगर मैं एक हिंदी पढ़ रहा हूँ तो दूसरा मैं संस्कृत पढ़ सकता हूँ या फिर दूसरा कोई भी इंडियन लैंग्वेज पढ़ सकता हूँ। तो इस प्रकार से तीन लैंग्वेज में से एक फॉरेन लैंग्वेज होगा और दो इंडियन लैंग्वेज होगा। ये नई एजुकेशन पॉलिसी कह रही है। और नई एजुकेशन पॉलिसी ये एक बात यह भी कह रही है कि जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस यानी कि जो मीडियम होगा पढ़ाई का वो मदर टंग होगा। That means mother tongue, जो भी बच्चे की मदर टंग होती है, रीजनल लैंग्वेज होता है, उसी में बच्चों को पढ़ाया जाएगा। और ये एन ई पी रिकमेंड करती है इसलिए क्योंकि because जो एजुकेशन है वो करंट करंट लिस्ट में आता है। शेड्यूल सेवन के कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल सेवन के कंकरेंट लिस्ट में एजुकेशन मेंशन्ड है, इसलिए स्टेट्स एंड सेंटर दोनों को इस पर कानून बनाने का या फिर दोनों को इस पे इसके पॉलिसीज़ को बनाने का जो ज़िम्मा है वो दिया गया है और दोनों इस पर कानून बना सकते हैं, दोनों इस पर इस पे पॉलिसीज़ बना सकती हैं। हालांकि आपको याद होगा कि जो दो हज़ार उन्नीस में ड्राफ्ट आया था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, उसमें तीन लैंग्वेज की बात की जा रही थी, लेकिन चूँकि इसमें हिंदी भी एक लैंग्वेज था, हिंदी को मैंडेटरी किया गया था उन दो लैंग्वेज में से जो कि दो इंडियन लैंग्वेज थी, एक फॉरेन लैंग्वेज थी और दो इंडियन लैंग्वेज थी। उन दो में से हिंदी को रखना ज़रूरी था सारे स्टेट्स के द्वारा। तो इसका बहुत ही विरोध हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, इसलिए जो दो हज़ार बीस का जो रिवाइज्ड ड्राफ्ट आया है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, उसमें हिंदी को ड्रॉप कर दिया गया है, इसमें हिंदी ज़रूरी नहीं है। तो इसलिए इस language formula, three language formula को एक्सेप्ट किया जा सकता है स्टेट्स के द्वारा, बट देखना आगे क्या होगा।
हालांकि इस लैंग्वेज फार्मूला में और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस के मामले में कुछ क्रिटिसिज्म भी है। इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में जो बात की जा रही है कि जो प्राइमरी एजुकेशन होगा उसमें मदर टंग का पूरा पूरा इन्फ्लुएंस होगा। That means सारी प्राइमरी एजुकेशन मदर टंग में ही कराई जाएगी। तो इसका कुछ क्रिटिसिज्म भी है जिसको हम लोग अभी देखेंगे। सबसे पहला क्रिटिसिज्म ये है कि जो प्राइवेट स्कूल और गवर्नमेंट स्कूल में जो डिवाइड है वो बढ़ जाएगा। और that means private school को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कौन सा लैंग्वेज उसको कहा जा रहा है चुनने के लिए, because उसमें जो है प्राइवेट स्कूल्स में जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस होगा वो मोस्टली इंग्लिश ही होता है और वो इंग्लिश ही रहेगा। तो उस केस में अगर गवर्नमेंट स्कूल्स में मदर टंग में पढ़ाई जा रही है, हिंदी हो या फिर कोई और लैंग्वेज हो, और प्राइवेट स्कूल में लोग जो है इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं, तो ये जो गैप है प्राइवेट स्कूल और गवर्नमेंट स्कूल का ये बना ही रहेगा, बल्कि हो सकता है और बढ़ भी जाए। तो लोग जो है प्राइवेट स्कूल्स को प्रेफर करेंगे, बच्चे को प्राइवेट स्कूल्स में भेजना चाहेंगे because वहाँ पे बच्चे को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई जा रही है, वहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश में है। तो इस वजह से प्राइवेट स्कूल्स का और बोलबाला हो जाएगा और गवर्नमेंट स्कूल्स और जो है बदहाल स्थिति में चले जाएंगे। इसका कुछ दूसरा क्रिटिसिज्म भी है। दूसरा क्रिटिसिज्म ये है कि स्टेट्स और स्टेट्स में भी competition शुरू हो जाएगा और उसमें भी कंपैरिजन शुरू हो जाएगा। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं इसका आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश में अभी हाल ही में वहाँ की सरकार ने सारे गवर्नमेंट स्कूल्स में प्राइमरी एजुकेशन में इंग्लिश मस्ट कर दिया है। That means वहाँ पे जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस होगा वो इंग्लिश होगा। तो अब वैसे स्टेट्स जिसने कि इंग्लिश को मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस बना दिया है, तो वहाँ पर जो स्टेट है वो बहुत आगे चले जाएगा, because आगे चलकर सारे क्लासेस में जैसे इलेवन ट्वेल्थ या फिर इंजीनियरिंग या फिर मेडिकल, सब में जो पढ़ाई होती है वो इंग्लिश मीडियम में ही होती है। तो अब जब वो स्टेट इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करवा रहा है बच्चे को स्कूलों में, यानी यानी कि प्राइमरी स्कूलों में या फिर मिडिल स्कूलों में, तो वहाँ के जो बच्चे हैं ऑब्वियस सी बात है कि वो अच्छा करेंगे आगे के एजुकेशन में। और इस प्रकार से वो जब वहाँ पे डेवलपमेंट होगा तो वहाँ पे उन बच्चों का अच्छा योगदान होगा और स्टेट डेवलप होगा। तो इस प्रकार से स्टेट और स्टेट में एक डिवाइड आ जाएगा। That means जहाँ जिस स्टेट में बच्चे का जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस है वो हिंदी है या फिर दूसरे लैंग्वेज है, वहाँ के बच्चे उतना अच्छा नहीं कर पाएंगे जितना कि वो स्टेट के बच्चे करेंगे जहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश है। तो एक स्टेट स्टेट और स्टेट और स्टेट में भी बहुत बड़ा गैप आ जाएगा। साथ ही साथ क्लास डिवाइड हो जाएगा। जो अच्छे बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं या फिर जिनके पास अच्छा पैसा है वो अपने बच्चों को बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल्स में भेजेंगे, और जिनके पास पैसा नहीं है या फिर जो गरीब हैं वो अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में भेजेंगे। तो एक साफ क्लास डिवाइड नज़र आएगा। Private schools means rich people and government schools means poor people. तो ये क्लास डिवाइड और बढ़ता चला जाएगा because क्योंकि प्राइवेट स्कूल में जो मदर टंग होगा वो इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा। वहाँ पे जो प्राइमरी एजुकेशन होगा वो इंग्लिश में होगा और वहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश होगा, जबकि गवर्नमेंट स्कूल्स में मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस हिंदी होगा। तो इस वजह से एक क्लास डिवाइड बन बनता रह चला जाएगा। जब एम्प्लॉयज़ ट्रांसफ़र होते हैं तो उनके बच्चों के एजुकेशन में भी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई इंसान, कोई अगर एम्प्लॉय काम कर रहा है बॉम्बे में, जहाँ के उनके बच्चे जो है उनके रीजनल लैंग्वेज में या उनके मदर टंग में एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, अगर वही एम्प्लॉयज़ का ट्रांसफ़र हो जाता है सदर्न स्टेट्स में, तमिल में, तमिलनाडु में या फिर आंध्र प्रदेश में, और वहाँ उन बच्चों को हासिल एजुकेशन हासिल करना है तमिल में या तेलुगु में, तो वही बच्चा जो मराठी पढ़ रहा है अब उसे तमिल और तेलुगु पढ़ना होगा, जो कि बहुत डिफ़िकल्ट होगा उसके लिए। तो इस वजह से इसका बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा है। कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम की व्यवस्था की गई है। यह एंट्रेंस एग्ज़ाम सारे कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ के लिए ज़रूरी नहीं है, बट जो यूनिवर्सिटीज़ कराना चाहते हैं सी ई ई के थ्रू अपने एग्ज़ाम्स को, अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम्स को, वो करवा सकते हैं। ये C E E N T A conduct कराएगी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो कि सरकार की एक एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी है, वो इस सारे एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराएगी और ये साल में दो बार होगा। साल में दो बार ये एग्ज़ाम्स लिए जाएंगे, जिसमें कि एक कॉमन एप्टीट्यूड पेपर होगा और एक स्पेशलाइज्ड पेपर होगा। That means अगर आप इंजीनियरिंग के लिए दाखिला लेने के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर अगर आप एग्रीकल्चर कोर्सेज करने के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उन केसेस में आपका जो पर्टिकुलर फील्ड है उस फील्ड से एक पेपर होगा और एक कॉमन एप्टीट्यूड का पेपर होगा, जिसमें कि मैथ्स, रीजनिंग या फिर जो कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं उनसे सवाल पूछे जाएंगे। हालांकि इसमें एक बात कही जा रही है कि जे ई ई और नीट का जो एग्ज़ाम होगा वो सी ई ई के एम्बिट के बाहर होगा। That means common entrance exams के अंतर्गत जे ई ई और नीट नहीं आएंगे। जे ई ई और नीट का एग्ज़ाम्स अलग से लिया जाता रहेगा। जैसे अभी एन टी ए जे ई ई और नीट का एग्ज़ाम कंडक्ट करती है, वैसे ही एन टी ए अलग से जे ई ई और नीट का एग्ज़ाम कंडक्ट करती रहेगी। जैसा कि मालूम होना चाहिए आपको कि जे ई ई आई I T के एंट्रेंस के लिए होता है और नीट मेडिकल कोर्सेज के एंट्रेंस के लिए लिया जाता है। अब हम लोग बात करेंगे हायर एजुकेशन की। हायर एजुकेशन में कौन कौन से रिफॉर्म्स होने वाले हैं इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू, उसके बारे में हम लोग अब थोड़ा सा चर्चा करेंगे। तो एक सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि जो यू जी सी है, अभी जो यू जी सी हमारे पास जो कि सबसे अल्टीमेट अथॉरिटी है यूनिवर्सिटीज़ एजुकेशन के लिए, यूनिवर्सिटीज़ ग्रांट कमीशन, वो रिप्लेस कर दी जाएगी एच ई सी आई, हेकी से। HECI means Higher Education Commission of India. तो अब यू जी सी नहीं रहेगा और उसके जगह पर रहेगा HECI, Higher Education Commission of India. और ये एक अल्टीमेट अथॉरिटी होगी सारे यूनिवर्सिटीज़ एजुकेशन के लिए, कॉलेजेस एजुकेशन के लिए। और ये single over arching umbrella body होगा। That means इसके अंदर में ही सब सारे सारे इंस्टीट्यूशंस होंगे या सारे ऑर्गेनाइजेशंस होंगे या फिर सारे यूनिवर्सिटीज़ होंगे।
और इसके अंडर में ही बहुत सारे और दूसरे ऑर्गेनाइजेशन होंगे जो कि दूसरे कोर्सेज के लिए एफिलिएशन देते हैं, बट इसमें मेडिकल और लीगल एजुकेशन का फंडा नहीं होगा। That means medical और लीगल एजुकेशन हेकी के अंदर नहीं आएंगे। और एक दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है दैट कि एफिलिएशन सिस्टम को धीरे धीरे ख़त्म कर दिया जाएगा। एफिलिएशन सिस्टम मतलब अभी आप देखते होंगे कोई कॉलेज अगर आपके आसपास में होगा तो उसमें लिखा होता है कॉलेज के प्रोस्पेक्टस में या कॉलेज के गेट पर लिखा होता है that affiliated to this university, affiliated to that university. वो सिस्टम अब ख़त्म होगा, कॉलेज को ऑटोनोमस बनाया जाएगा। बट ये ऐसा नहीं कि अभी तुरंत से होना शुरू हो जाएगा, इस पर वक्त लगेगा और ये अगले पंद्रह सालों में फेज आउट होगा। That means अगला पंद्रह सालों में आप पाएंगे कि जो कॉलेजेस हैं वो किसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड नहीं होंगी और वो खुद का ऑटोनोमस कॉलेज होगा और खुद ही वो सारे कोर्सेज डिज़ाइन कर पाएंगे और खुद ही सेल्फ फाइनेंस करेंगे और सारी चीज़ें खुद कर पाएंगे। कुछ और रिफॉर्म्स की बात कर लेते हैं जो कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में किए जाने की बात की जा रही है। सबसे पहला जो पॉइंट है इसमें, उसमें यह है कि मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटीज़ बनाई जाएगी। अभी जैसे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि सिंगल डोमेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें सिर्फ एक ही सब्जेक्ट की पढ़ाई होती है या फिर एक ही कोर्स की पढ़ाई की जाती है। उस चीज़ से ले उस चीज़ को अब जो है मल्टी डिसिप्लिनरी बनाया जाएगा। That means वहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज की पढ़ाई कराई जाएगी। जैसे कोई मेडिकल यूनिवर्सिटी है, उस मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ को इतना डाइवर्स किया जाएगा कि उसमें बहुत सारे कोर्सेज कराए जाएँ, इंजीनियरिंग भी कराया जाए उसमें, या फिर उसमें जो है लीगल कोर्स भी कराया जाए, या उसमें एजुकेशनल कोर्स भी कराया जाए। इस प्रकार से अब जो सिंगल डोमेन कॉलेज होता है या सिंगल डोमेन यूनिवर्सिटी होती है उसको मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटीज़ में कन्वर्ट किया जाएगा दो हज़ार चौदह तक। दो हज़ार चालीस तक सारे यूनिवर्सिटीज़ को मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटीज़ में कन्वर्ट करने की बात कह रहा है ये एन ई पी। इस एन ई पी में एक और नई चीज़ है, वो ये है कि हर डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिवर्सिटी या फिर उसके आसपास के पड़ोस के डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिवर्सिटी का होना लाजमी है, ज़रूरी है। तो अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी नहीं है तो आपके डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी हो जाएगी या फिर आपके आसपास के डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी खोल दी जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा कदम है हमारे एजुकेशन सेक्टर के लिए। अगर हर डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिवर्सिटी होगा तो सारे स्टूडेंट्स को एजुकेशन आसानी से मिल पाएगा, उनके मनपसंद कोर्सेज वो आसानी से चुन पाएंगे और साथ ही साथ उनके लिए ट्रैवल करना बहुत आसान हो जाएगा यूनिवर्सिटीज़ में किसी भी काम के लिए। तो ये एक बहुत अच्छा कदम है सरकार का। साथ ही साथ एक बात और की जा रही है कि सारे सारे इंस्ट्रक्शंस को, that means जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस होगा, जो मीडियम होगा पढ़ाई का, वो हायर एजुकेशन में भी लोकल लैंग्वेज में होगा। ये बात की जा रही है but it is not mandatory, mandatory नहीं है। अगर यूनिवर्सिटीज़ चाहें, कॉलेजेस चाहें तो अपने यहाँ जो एजुकेशन प्रोवाइड कर रही हैं, जो कोर्सेज वो प्रोवाइड कर रही है like B A, M A, M C A, M Tech, जो भी कोर्सेज वो प्रोवाइड कर रही हैं वो लोकल लैंग्वेज में भी वो प्रोवाइड कर सकती हैं। इंडियन लैंग्वेज, कोई भी Indian language like Hindi, Urdu, Sanskrit या फिर कोई भी ऐसा लैंग्वेज जो कि बोली जाती है वहाँ पे, वहाँ पे वो उस लैंग्वेज में उन कोर्सेज को प्रोवाइड कर सकते हैं। बट ये उतना फीजिबल नहीं है आज के डेट में। आज के डेट में जो भी प्रोफेशनल कोर्स करते हैं या फिर ट्रेडिशनल कोर्स करते हैं, हर चा, इंसान चाहता है कि इंग्लिश मीडियम में पढ़े ताकि उसको फ्यूचर में वो कोर्स उसके काम आ सके। बट हमें देखना होगा भी ये कि ये कितना आगे जाएगा और इसमें क्या डेवलपमेंट होंगे। एक और नई चीज़ खुल के सामने आ रही है, that is the establishment of National Research Foundation. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। तो रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए, साथ ही साथ रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काम करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप किया जाएगा जिसका नाम होगा नेशनल रिसर्च फाउंडेशन। तो इस ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प से रिसर्च एंड डेवलपमेंट को प्रमोट किया जाएगा। साथ ही साथ जो पीयर रिव्यूड रिसर्च होता है, that means peer peer लोग जो है वो अपने पीयर्स को रिव्यू करेंगे और ऐसे रिसर्च को प्रमोट करेंगे जो कि किसी पीयर्स के द्वारा किया हुआ हो। इसको आसान शब्दों में मैं इस तरह से समझा सकता हूँ कि जैसे आप अगर पी एच डी कर रहे हैं और अगर मैं भी पी एच डी कर रहा हूँ तो आपके रिसर्च को मैं रिव्यू करूँगा, मेरे रिसर्च को आप रिव्यू करेंगे, तो ये पीयर रिव्यूड रिसर्च कहलाता है। तो इस तरह के रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए भी नेशनल रिसर्च फाउंडेशन काम करेगी। और साथ ही साथ करिकुलम को पूरा रिवाइव करने की बात की जा रही है। करिकुलम पूरा तरह से उसका ओवरहॉलिंग हो जाएगा, पेडागॉजी चेंज होगी, असेसमेंट में बदलाव आएंगे और साथ ही साथ स्टूडेंट सपोर्ट मैकेनिज्म को भी डेवलप किया जाएगा ताकि स्टूडेंट अच्छा एक्सपीरियंस कर सके, स्टूडेंट को हर तरीके से सहायता प्रदान की जा सके ताकि हमारे जो कंट्री का एजुकेशन सेक्टर है, एजुकेशन सिस्टम है, उसमें बहुत लंबा सुधार हो सके। हायर एजुकेशन में एक बहुत बड़ा बदलाव अंडर ग्रेजुएट डिग्री में आने वाला है। पहले अंडर ग्रेजुएट डिग्री हमारी तीन साल की होती थी, अब भी अंडर ग्रेजुएट डिग्री या तो तीन साल की होगी या तो चार साल की होगी। तो अब अगर मान लिया जाए कि आपने कोई कोर्स किया है बी ए तीन साल का, तो अब जो वो कोर्स तीन साल का नहीं, अब वो कोर्स बी ए तीन साल का भी कर सकते हैं या फिर आप चार साल का भी बी ए कर सकते हैं। इसमें मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट का ऑप्शंस होगा। इसको थोड़ा डिटेल्स में समझते हैं हम लोग। मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट का मतलब क्या है, इसको थोड़ा डिटेल्स में हम लोग अभी यहाँ समझने की कोशिश करेंगे इस ग्राफ से। आप इस चीज़ को समझ लें कि अगर आपने सपोज बी ए में एडमिशन लिया है, आप बी ए हिस्ट्री ऑनर्स से कर रहे हैं, एक साल बाद आपको कोई काम आ जाता है जिसकी वजह से आपको वो पढ़ाई छोड़नी पड़ती है, तो एक साल आपका बेकार नहीं जाएगा। आप एक साल के बाद सर्टिफिकेट इन हिस्ट्री लेकर जा सकते हैं। That means अगर आपने एक साल पढ़ाई कर ली है तो आपका एक साल का स्टडीज़ जो है वो लैप्स नहीं होगा, आप सर्टिफिकेट हिस्ट्री में सर्टिफिकेट कोर्स का सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं।
साथ ही साथ अगर आपने एक साल का कंप्लीट कर लिया लेकिन आप कुछ साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद या दस साल बाद वापस आते हैं और फिर से आपको पढ़ने का मन करता है, फिर वापस आप उसी यूनिवर्सिटी में या किसी और यूनिवर्सिटी में जाते हैं, तो वहाँ पर आप वापस से फर्स्ट ईयर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप वहाँ सेकंड ईयर में दाखिला लेंगे और सेकंड ईयर से आप पढ़ाई शुरू करेंगे आप अपना। तो जो फर्स्ट ईयर का जो आपका सर्टिफिकेट है वहाँ पर काम देगा। इस प्रकार से आपको ये मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन दे रहा है। उसी तरह से अगर आपने दो साल का कोर्स कर लिया है, आपने बी ए हिस्ट्री किया है और बी ए हिस्ट्री में आपने दो साल पढ़ाई कर ली है, दो साल के बाद आपने किसी कारण से पढ़ाई छोड़ दी, तो आपका दो साल का पढ़ाई बेकार नहीं जाएगा, आपको वहाँ पर एडवांस डिप्लोमा का सर्टिफिकेट दिया जाएगा, advance diploma in history subject. तो तो इस तरह से आप दो साल का कोर्स लेकर ही घर जाएंगे। और फिर अगर बाद में आपने पंद्रह साल बीस साल बाद उस यूनिवर्सिटी में या किसी और यूनिवर्सिटी में जाकर पढ़ाई करने का सोचा, तो आपको चार साल की डिग्री में या तीन साल की डिग्री में दो साल कम ही कर, करने होंगे, आपको दो साल का फ़ायदा मिल जाएगा। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि आपकी डिग्री कभी भी काम देगी। ज़िंदगी के किसी भी मौके पे, किसी भी पड़ाव पे आप अपनी डिग्री को यूज़ कर सकते हैं दोबारा पढ़ने के लिए, या फिर उस छोटे से डिग्री को आप यूज़ कर सकते हैं उस एक ईयर का सर्टिफिकेट या दो ईयर के डिप्लोमा को। अगर आपने तीन साल का कोर्स कंप्लीट कर लिया तो तीन साल में आपको बैचलर डिग्री मिल जाएगी, और अगर आप तीन साल के बाद छोड़ देते हैं तो आप बैचलर डिग्री के साथ घर जा सकते हैं। लेकिन अगर आप पढ़ाई को और कंटिन्यू करना चाहते हैं और आप चार साल भी कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको बैचलर डिग्री विद रिसर्च दिया जाएगा। That means आप चार साल का four year under graduate degree complete कर लेंगे, which will include तीन साल का बैचलर डिग्री और एक साल का research, that will be called bachelor's degree with research. तो इस तरह से आप चार साल के कोर्सेज को मल्टीपल ओकेजन्स पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने एक साल पे छोड़ा है तो आप उसको सर्टिफिकेट कोर्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। आप अगर आपने दो साल पे कोर्स को छोड़ दिया है तो आप एडवांस डिप्लोमा का सर्टिफिकेट ले सकते हैं। अगर आपने तीन साल पे छोड़ दिया है तो बैचलर्स डिग्री की डिग्री आपको मिल जाएगी। अगर आपने चार साल पे छोड़ा है, यानी चार साल पर तो कंप्लीट ही हो जाएगा, तो अगर चार साल कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको कंप्लीट डिग्री मिल जाएगी, बैचलर्स डिग्री विद रिसर्च। तो इस प्रकार से इस इन सारे ऑप्शंस में मल्टीपल एंट्री हो रहा है आपका, आप कहीं भी एंट्री ले सकते हैं, और मल्टीपल एग्जिट हो रहा है, आप कहीं भी एग्जिट ले सकते हैं। यहाँ एग्जिट करना चाहे यहाँ कर सकते हैं, यहाँ करना चाहे यहाँ कर सकते हैं, यहाँ करना चाहे यहाँ कर सकते हैं, या फिर चार साल के बाद एग्जिट करना चाहे चाहे तो चार साल के बाद एग्जिट कर सकते हैं। इसलिए इसे मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट बोला गया है।
इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में एक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट को भी इस्टेब्लिश करने की बात की जा रही है। ये एकेडमिक बैंक जो है आपके क्रेडिट को स्टोर रखेगा। That means होता क्या है कि हर कोर्स का अपना एक क्रेडिट स्कोर होता है। मान लो अगर आप एम ए कर रहे हैं तो एम ए फर्स्ट ईयर के लिए अगर चार पॉइंट है और एम ए सेकेंड ईयर के लिए चार पॉइंट है, अगर और अगर आपने एम ए फर्स्ट ईयर करके कोर्स को छोड़ दिया और वापस फिर से बाद में आएंगे तो वो जो आपका चार पॉइंट है वो इस बैंक में स्टोर रहेगा और उसके बाद जब आप सेकंड ईयर करने आएंगे तो वो उस बैंक से आप वो चार पॉइंट निकलवा सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं और फिर सेकेंड ईयर आपको वो चार पॉइंट ही गेन करने हैं। जो चार पॉइंट बचा है वही आपको सिर्फ लेना है। चार पॉइंट जो पहले का था वो ऑलरेडी स्टोर्ड था एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में, उसका आप यूज़ कर सकते हैं और फिर सेकंड ईयर आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको आठ पॉइंट का क्रेडिट मिल जाएगा और आपका एम ए कंप्लीट हो जाएगा। मैंने एक एग्जाम्पल दिया है। इस प्रकार से इस बैंक में आपका जो क्रेडिट होता है वो जो स्कोर होता है वो आपका स्टोर रहेगा, यहाँ पे उसको स्टोर किया जाएगा। और उसका स्टोर करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप कभी भी अगर कोर्स को छोड़ दें या फिर कोर्स फिर से ज्वाइन करना चाहें तो उस केस में जो आपका पॉइंट है वो वहाँ पे स्टोर रहेगा डिजिटली और फिर आपको उसको जब वापस आएंगे तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है इस एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट से। एक और मेजर चेंज आने वाला है इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू हायर एजुकेशन में, that MPhil will be scrapped. MPhil जो कोर्स अभी एक जो इंटरमीडिएट कोर्स होता है एम ए और पी एच डी के बीच में, ये कोर्स दो साल का होता है जो कि एम ए के बाद की जाती है और पी एच डी के पहले की जाती है। एक तरह से प्री पी एच डी कहते हैं इसको। तो ये पी एच डी की तैयारी के लिए की जाती है। ये कोर्स स्क्रैप्ड हो जाएगा, that means अब ये कोर्स नहीं रहेगा। तो होगा क्या कि तीन साल का अगर आपने बी ए किया था, पहले बी ए तीन साल का था, ठीक है, तो तीन साल का बी ए किया आपने, उसके बाद दो साल का एम ए किया, उसके बाद फिर आपने दो साल का एम फिल किया और उसके बाद फिर आप पी एच डी करते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब क्या होगा, आपने चार साल का बी ए कर लिया तो फिर आपको एम ए भी मात्र एक ही साल का करना है, उसके बाद फिर आपको एम फिल करना नहीं है और सीधे पी एच डी कर लेना है। तो अब आपके दो साल की बचत हो रही है। जो एम फिल था वो दो साल का जो बीच में था एम ए और पी एच डी के, वो अब आपको नहीं करना है। डायरेक्टली आप बी ए और एम ए के बाद पी एच डी कर सकते हैं। और एम ए भी अब आपके लिए एक साल का हो गया because आपने बी ए चार साल का कर लिया है विद रिसर्च। तो इस तरह से एक मेजर रिफॉर्म आने वाला है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में हायर एजुकेशन सेक्टर में। अब हम बात करते हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ की। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कह रहा है कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को परमिट किया जाएगा कि वो अपना कैंपस खोल ले इंडिया में। तो बहुत सारी जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप देखेंगे इन आने वाले फ्यूचर्स में कि जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, उसके कैंपसेस खुले होंगे दिल्ली, बैंगलोर, हैदराबाद वगैरह सिटीज़ में।
तो ये एक बहुत अच्छा अनुभव होगा फ्यूचर में, बट इसका कुछ क्रिटिसिज्म भी है। सबसे पहला क्रिटिसिज्म ये है कि प्राइवेट और फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ का इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा इंडियन एजुकेशन सिस्टम में। अभी तक जो हमारा इंडियन एजुकेशन सिस्टम है हायर एजुकेशन का, वो मेनली पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ डोमिनेटेड है, बट अब जब फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पर आना शुरू कर देंगी तो ये private and foreign universities dominated education हो जाएगा, जो कि कहीं हद तक जो बच्चे हैं उनके लिए हितकारी नहीं होगा। Because जैसे ही प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ इंडिया में आएंगी और वो इंडिया में आकर अपने एजुकेशन को जो है सेल करेंगी, अपने कोर्सेज़ को सेल करेंगी, तो उस केस में क्या होगा, उनके कोर्सेज़ बहुत महंगे हो जाएंगे। Because वो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, अपना अच्छा इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं, अच्छे अच्छे कैंपसेस हैं, बड़े बड़े फैकल्टीज़ लाए गए हैं, तो उस केस में क्या होगा कि कोर्सेज़ काफ़ी महंगा हो जाएंगे। तो जो गरीब बच्चे हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते इतनी महंगी एजुकेशन को, उनके लिए मुश्किल हो जाएगा ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना। तो एक बहुत बड़ा डिवाइड हो जाएगा प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में या फिर फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में। साथ ही साथ फॉरेन इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा एजुकेशन में। That means जैसे ही फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ अपने कैंपसेस खोलेगी इंडिया में, तो फॉरेन जो कंट्रीज़ है उनका एक इंडियन एजुकेशन सिस्टम में इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा। इंडियन एजुकेशन सिस्टम में फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के के कल्चर, उनका जो बिहेवियर होता है या फिर उनका जो पॉलिसीज़ होता है वो यहाँ पे झलकना शुरू हो जाएंगे। तो ये भी एक क्रिटिसिज्म है इस पॉलिसी का। तीसरा ये है कि higher education will be loan based rather than grant based. अभी तक जो है हम लोग जो हायर एजुकेशन लेते हैं वो ग्रांट बेस्ड होता है, मतलब यू जी सी जो है ग्रांट देती है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को, यूनिवर्सिटीज़ को, और वो हमें वो एजुकेशन एम फिल या पी एच डी या फिर बी ए एम ए हमें काफ़ी कम कॉस्ट में, निग्लिजिबल कॉस्ट में वो हमें एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। बट जैसे ही ये फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ यहाँ आना शुरू कर देंगे तो उनके कोर्सेज बहुत महंगे होंगे, बहुत कॉस्टली होंगे उनके कोर्सेज, बहुत जो है बड़े बड़े कैंपसेस होंगे, तो वो ऑब्वियस सी बात है कि ज़्यादा चार्ज करेगी और ज़्यादा चार्ज करने के लिए बच्चे जो है वो लोन लेंगे। तो ये जो ग्रांट बेस्ड एजुकेशन होगी वो अब लोन बेस्ड एजुकेशन में बदल जाएगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है इस एजुकेशन पॉलिसी के फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ पॉइंट वाला। अब हम लोग बात करेंगे टेक्नोलॉजी का। टेक्नोलॉजी का क्या यूज़ होगा नए एजुकेशन पॉलिसी में, उसके बारे में थोड़ी बातें कर लेते हैं। तो ये नई education policy completely technology enabled होगी। That means बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होंगे और आपकी जो एजुकेशन होगी कम्प्लीटली टेक्नोलॉजी बेस्ड होगी। तो जैसा कि मैंने बताया कि टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा टीचिंग लर्निंग असेसमेंट में या फिर एजुकेशन की प्लानिंग में। साथ ही साथ डिजिटल इंडिया कैंपेन का भी बहुत बड़ा रोल होगा एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए।
मैनेजमेंट में टेक्नोलॉजी का पूरा यूज़ किया जाएगा, जैसे टीचर्स की बायोमेट्रिक अटेंडेंस या फिर स्टूडेंट्स का सारा डेटा एंट्री करना उसके वेबसाइट पे या सॉफ्टवेयर पे। तो ये सारे जो सुधार हैं वो किए जाएंगे। साथ ही साथ एक नए इंस्टीट्यूशन का एस्टेब्लिशमेंट होगा which will be called National Education Technology Forum, जिसमें कि जो एजुकेशनल टेक्नोलॉजी होती है उसको अवेयर करने के लिए स्टूडेंट्स के बीच, टीचर्स के बीच उसके बारे में बताने के लिए इस ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप किया जाएगा। और इसके थ्रू बहुत सारे दूसरे कोर्सेज को भी प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि M O C, that means massive open online courses, या फिर दिव्यांग फ्रेंडली एजुकेशनल सॉफ्टवेयर है वो प्रोवाइड करी जाएगी। बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा बहुत सारे लैंग्वेजेस में, तो ई कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरीज़ के लायक जो है टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा एजुकेशन सेक्टर में। वर्चुअल लैब्स रहेंगे, that means आप कहीं से भी एजुकेशन हासिल कर सकते हैं with the help of virtual labs and virtual education. फिर ऑनलाइन असेसमेंट होगा या फिर जो भी एग्जामिनेशंस होंगे वो ऑनलाइन भी कंडक्ट किए जाएंगे। तो इस तरह से टेक्नोलॉजी का पूरा पूरा यूज़ किया जाएगा इस नई एजुकेशन पॉलिसी में, रादर देन ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी का यूज़ करना। जैसे कि पहले के आ, को ज़माने में क्या होता था कि सारी चीज़ें वो पेन एंड पेपर पे होती थी, अब वो नहीं होगा। लेस पेपर का यूज़ किया जाएगा, टेक्नोलॉजी का पूरा यूज़ किया जाएगा, हर चीज़ इंटरनेट पे होगा। तो इन सब चीज़ों का यूज़ करते हुए कह सकते हैं कि जो नई एजुकेशन पॉलिसी है कम्प्लीटली टेक्नोलॉजी इनेबल्ड होगी। एक बहुत बड़ा पॉइंट है टीचर्स रिक्रूटमेंट का। टीचर्स के रिक्रूटमेंट को बहुत अच्छे से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में बताया गया है। टीचर्स कैसे रिक्रूट किए जाएंगे, टीचर्स का क्वालिफिकेशन क्या होगा, टीचर्स की ट्रेनिंग कैसे होगी। तो इसमें कुछ पॉइंट्स है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो एक पॉइंट कहती है यहाँ पे, उसका एक स्टेटमेंट है। ये स्टेटमेंट मैंने उस रिवाइज्ड ड्राफ्ट एन ई पी से लिया है, जो कह रहा है कि N E P must re establish teachers as the most respected persons in the society. N E P को अवश्य ही टीचर्स को फिर से मोस्ट रिस्पेक्टेड पर्सन्स के रूप में एस्टैब्लिश करना चाहिए। तो टीचर्स को फिर से वही सम्मान देने की बात कह रही है एन ई पी। इसके लिए क्या करेगी, इसके लिए एन ई पी जो है टी ई टी में बेहतर कंटेंट और पेडागॉजी के क्वेश्चंस लाएगी या मटेरियल्स लाएगी। तो जो अभी टी ई टी का टेस्ट होता है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का जो एग्जाम्स होते हैं, उसमें जो और अच्छा मटेरियल लाएगी कंटेंट और पेडागॉजी के मामले में। और साथ ही साथ टी ई टी होगा चारों स्टेजेस में। That means अगर आप फाउंडेशन स्टेज के टीचर बनना चाहते हैं तो वहाँ भी टी ई टी होगा, अगर आप प्रीपरेटरी स्टेज के टीचर बनना चाहते हैं तो वहाँ भी टी ई टी होगा। इसी तरह से मिडिल स्कूल और हाई और सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी लेवल के भी अगर आप टीचर्स बनना चाहते हैं तो आपको टी ई टी का एग्ज़ाम देना होगा, तभी आप उन स्टेजेस के के स्टूडेंट्स को पढ़ा सकते हैं। एक चीज़ और इंक्लूड किया जाएगा टीचर्स के रिक्रूटमेंट प्रोसेस में, वो है क्लासरूम डेमोन्स्ट्रेशन या फिर इंटरव्यू।
अर्लियर ये पार्ट नहीं था टीचर्स के रिक्रूटमेंट का। टीचर्स ने एग्जाम दिया, टीचर्स की जो रिक्रूटमेंट है वो हो गई। अब क्या होगा कि टीचर्स को एग्जाम देने के बाद उनका इंटरव्यू लिया जाएगा या फिर एक क्लासरूम डेमोन्स्ट्रेशन लिया जाएगा। That means teacher को जो है पढ़ाने के लिए बच्चों के सामने भेज दिया जाएगा, या फिर जो वहाँ की स्कूल की बोर्ड होती है या फिर जो इंटरव्यूअर बोर्ड होता है वो टीचर को कहेगा कि आप जो है हमें पाँच मिनट पढ़ा कर दिखाइए ताकि हम समझ सकें कि आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं या नहीं। तो इस प्रकार से टीचर्स के रिक्रूटमेंट में और सख्ती होगी ताकि अच्छे टीचर्स का जो सिलेक्शन है वो किया जाए। और फिर इंटरव्यू का यूज़ इसलिए भी किया जाएगा ताकि जो है टीचर्स का जो प्रोफिशिएंसी है लोकल लैंग्वेज में ये इसकी जांच की जाए। Because बहुत सारे टीचर्स अच्छे होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में या दूसरे लैंग्वेजेस में, बट वो अच्छे उतना नहीं होते हैं उसके उस जगह के लोकल लैंग्वेज में। तो वहाँ के लोकल लैंग्वेज का अच्छा नॉलेज टीचर के पास है कि नहीं है, इसकी जांच करने के लिए भी इंटरव्यू को ऑर्गेनाइज किया जाएगा। साथ ही साथ प्राइवेट स्कूल्स में भी टी टी, डेमोज या इंटरव्यूज़ का यूज़ किया जाएगा। तो प्राइवेट स्कूल्स को भी टीचर्स को हायर करने के लिए टी ई टी लेना होगा या टी ई टी एक क्वालिफिकेशन होगी, एलिजिबिलिटी होगी, उनको डेमो देना पड़ेगा या फिर उनसे इंटरव्यूज़ लिया जाएगा ताकि उनका लोक या फिर assessment of local language, that means local language में उनका जो नॉलेज है वो कितना है, इसको भी जांचा जाएगा ताकि प्राइवेट स्कूलों में भी जो टीचर्स की क्वालिटी है वो अच्छी मेंटेन हो सके और इस तरह से प्राइवेट स्कूल में भी एजुकेशन का जो लेवल है वो अच्छा हो सके। और एक बात और की जा रही है इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कि ट्वेंटी थर्टी तक जो बीएड डिग्री होगी वो चार साल की हो जाएगी, चार साल की इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री हो जाएगी। अभी तो जो बीएड डिग्री है वो दो साल का कोर्स है बीए के बाद, लेकिन अब जो है वो बीए प्लस बीएड या फिर बीएससी प्लस बीएड हो जाएगा। That means आप इंटर के बाद ही टेन प्लस टू के बाद ही जो है आप कर सकते हैं बीएड, चार साल का बीएड, और उसके बाद आप डायरेक्टली टीचर्स बन सकते हैं। तो इस प्रकार से टीचर्स जो है वो अच्छे क्वालिफाइड हो जाएंगे और वो एक वो एक जो है प्रोफेशनल डिग्री के साथ टीचर बनेंगे। तो ये एक बहुत फ़ायदेमंद वाली बात होगी स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर एक एक्सट्रैक्ट निकाल के दिया है आपको revised draft P P N E P का, ये आप पढ़ सकते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टिव के अनुसार जो टीचर्स हैं उनको एक्स्ट्रा ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी इलेक्शन में या फिर सर्वे कंडक्ट करने में, और ना ही उनसे कोई और काम कराया जाएगा जो कि नॉन टीचिंग काम होता है, जैसे कि कुकिंग का काम करवाना या फिर जो है वैक्सीनेशन प्रोग्राम में उनको भेज देना वैक्सीन लगवाने के लिए बच्चों का। तो ये सब काम जो है नहीं कराया जाएगा जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है उस हिसाब से। बट ऐसा होता नहीं है, अभी तक तो ऐसा हो नहीं रहा है, बट देखिए इन फ्यूचर क्या होता है। N E P twenty twenty का जो फिफ्थ कंपोनेंट है वो फिनांस है। तो फिनांस में जैसा कि मैंने पहले ही बताया था वीडियो के शुरू में कि कि जो इंडिया की जी डी पी है उसका सिक्स परसेंट खर्च किया जाएगा एजुकेशन सेक्टर पे। ये ग्रेजुअली बढ़ेगा, अभी तो ये तीन साढ़े तीन परसेंट के करीब करीब है, तो ग्रेजुअली इसको बढ़ा के छः परसेंट तक लाया जाएगा कंट्रीज़ के जी डी पी का। तो ये अभी इसके लिए भी मैंने एक एक्सट्रैक्ट यहाँ पर दिया है जो कि रिवाइज्ड ड्राफ्ट एन ई पी से मैंने लिया है, तो ये आप इसको थोड़ा देख लेंगे, ऐसा ही ज़रूरी नहीं है, बट अगर आप देख लेंगे तो आपको और क्लियर पिक्चर मिल जाएगा। ये बेसिकली यही कह रहा है कि जो अभी ten percent overall public expenditure होता है एजुकेशन पे, वो बढ़ाकर ट्वेंटी परसेंट कर दिया जाएगा दस साल के लिए। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि एजुकेशन पर जो खर्च है वो बढ़ाया जाएगा और इसको जी डी पी का छः परसेंट तक किया जाएगा इन आने वाले समय में। बट ये कितना फॉलो होता है ये ये देखने की बात है, because Kothari commission ने तो कह दिया था कि फर्स्ट एन ई पी और सेकंड एन ई पी में ही सिक्स परसेंट का खर्च किया जाएगा जी डी पी का एजुकेशन सेक्टर पे, जो कि आज तक नहीं किया गया। अभी देखना होगा कि आगे कितना ये सही साबित होता है। इस पूरे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का बहुत क्रिटिसिज्म है, because बहुत सारी चीज़ें इसमें फिजिबल हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें फिजिबल नहीं लगती हैं, लगता है कि हो ही नहीं पाएगा। और तो कुछ क्रिटिसिज्म की बात हम लोग कर लेते हैं। पहला तो ये कि एन ई पी जो है वो डायरेक्शंस का सेट है, that means ये सिर्फ डायरेक्शंस हैं, डायरेक्शंस का पूरा एक कॉम्बिनेशंस है। ये एक तरह से कह सकते हैं कि मैंडेटरी नहीं है किसी को फॉलो करने के लिए। तो जो एजुकेशन सेक्टर में काम करने वाले लोग हैं, चाहे वो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं या फिर स्कूल्स हैं, उनको ये मैंडेटरीली फॉलो नहीं करना, अनिवार्यता नहीं है इसमें फॉलो करने के लिए। तो जब किसी को आप डायरेक्शन देते हैं और जब किसी को आप कहते हैं कि आपको एकदम मस्ट फॉलो करना है, दोनों में फ़र्क होता है। तो ये एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का। इसको मैंडेटरी किया जाना चाहिए था, बट चूँकि चूँकि जो ये एजुकेशन है वो कंकरेंट लिस्ट में आता है, तो सारे स्टेट्स की इसमें हामी होनी चाहिए और सारे स्टेट्स को इस पर मिल बैठकर बात करनी होगी, तभी यह पॉसिबल हो पाएगा, जो कि एक लॉन्ग टर्म गोल है, लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। दूसरा इसमें क्रिटिसिज्म ये है कि जो गवर्नमेंट ने टारगेट रखा है वो ट्वेंटी फोर्टी का टारगेट रखा है पूरे पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो N E P twenty twenty बीस साल का समय लेगी पूरे पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए, जो कि काफ़ी लंबा समय है। ट्वेंटी फोर्टी तक पूरे पॉलिसी को टारगेट किया जाएगा और उसके बाद उसका असर देखने को मिलेगा हमें। तो ट्वेंटी फोर्टी तक इस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाएगा धीरे धीरे करके, और उसके बाद बीस साल, तीस साल, चालीस साल के बाद हम लोग को इसका असर देखने को मिलेगा। तो हो सकता है कि ट्वेंटी सेकेंड सेंचुरी जब आ जाए तो हम लोग N E P twenty twenty का जो है असर देख पाएंगे, शायद हम लोग जिंदा भी ना बचे उस समय तक, ये हो सकता है। और साथ ही साथ इसका एक और क्रिटिसिज्म है कि जो एजुकेशन है वो कंकरेंट लिस्ट में आता है, that means education seven schedule के कंकरेंट लिस्ट में है। That means इसको इसमें स्टेट्स और सेंटर दोनों कानून बना सकती है, दोनों पॉलिसी ला सकती है। इसलिए इस एन ई पी को इम्प्लीमेंट करने के लिए स्टेट से कोलैबोरेट करना होगा, स्टेट से इसको कोऑपरेशन की ज़रूरत है, जो कि बहुत मुश्किल लग रहा है because अक्सर हम लोग देखते हैं कि सेंट्रल स्टेट टसल होता रहता है, सेंट्रल स्टेट में एक संघर्ष जारी होता है because of the opposition parties और because of the different parties. तो ये चीज़ थोड़ी मुश्किल लगती है, बट देखते हैं क्या होता है आगे। तो ये था राष्ट्रीय शिक्षा नीति का संपूर्ण विश्लेषण। अगर इसमें और भी कोई डेवलपमेंट होता है फ्यूचर में तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्रेस the bell icon ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको वीडियोस में कोई कमी लगती है या फिर आपको कोई सुझाव देना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Till then, stay home, stay safe.